Besan ka halwa बनाने के लिए हमें एक कप बेसन चाहिए, उतना ही एक कप हमें दूध चाहिए, मैंने फुल क्रीम मिल्क यूज़ किया है। आधा कप हमें चीनी चाहिए या शुगर। फिर हमें घी चाहिए, देसी घी, कार्डमम पाउडर या इलायची पाउडर और कुछ almonds. आप बाकी और ड्राई फ्रूट्स का भी यूज़ कर सकते हैं। Almonds को मैंने चॉप कर लिया है और इन्हें मैंने रोस्ट करा है दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे, और इनको फिर निकाल लीजिए। उसके बाद सेम पैन में मैंने आ, तीन टेबलस्पून इसके अंदर मैंने घी डाला है, जबकि इंग्रेडिएंट लिस्ट में चार टेबलस्पून है, तो वो मैं आपको दिखाऊंगी कि फोर टेबलस्पून मैंने इसमें क्यों डाला है, पर पहले मैंने थ्री टेबलस्पून से यूज़ करा है। और इसके अंदर जो ग्राम फ्लोर था या जो बेसन था वो मैंने इसमें डाल के मिक्स करा है। घी मेरा अच्छे से गर्म था और देखिए जैसे ही ये मिक्स हुआ है तो ये जो बेसन है वो सॉटे होना स्टार्ट हो जाएगा। हमें इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। देखिए अब ये मिक्स हो गया है, पर ये थिक है बहुत ज़्यादा, तो हमें ये कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए। इसको हमें, अगर मैं इसमें एक चम्मच और मैंने देसी घी डाल दिया है तो उसके बाद जो इसकी कंसिस्टेंसी रहेगी वो थिक स्लरी टाइप की हो जाएगी और इसकी वजह से जो एंड में जो besan ka halwa बनेगा वो स्टिकी नहीं रहेगा। और घी डाल के डरिए मत, घी खाइए और उसके बाद वर्कआउट करिए। घी बहुत ज़रूरी है हमारी बॉडी के लिए, तो eat everything and then workout. इसको अब हम और पाँच मिनट के लिए सॉटे करेंगे लो फ्लेम पे। स्टर करते रहिए वरना नीचे से जो बेसन है वो लग जाएगा। और पाँच मिनट होते ही मैंने इसके अंदर जो मिल्क था वो मैंने इसमें डाल दिया है। ज़रूरी नहीं है कि जो मिल्क है वो गर्म होना चाहिए, आप ठंडा मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। मिल्क डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और देखिए मिक्स करने के बाद ये जो एक तरीके से मिल्क है वो ग्राम फ्लोर और घी के उस मिक्सचर के अंदर एब्जॉर्ब होता चला जाएगा और इजीली हमारा जो ये ग्राम फ्लोर है, जो बेसन है, ये स्टिक नहीं करेगा। तो ये एक अच्छी निशानी है कि हाँ, आपका Non Sticky besan ka halwa बन के तैयार होने वाला है। तो we are going in the right direction. और इसको भी अब हम दो से तीन मिनट तक फ्लेम पे रहने देंगे ताकि जो घी और जो बेसन और जो मिल्क था उन सब का फ्लेवर एक साथ आ जाए। और उसके बाद हमने इसके अंदर हाफ कप शुगर डाला है। सिंपल मेजरमेंट्स है, जितना बेसन लिया है उतना ही दूध लेना है, जितना बेसन लिया है एग्जैक्टली उसका हाफ कप चीनी लेनी है। और देखिए इसको अब हम अच्छे से मिक्स करेंगे। दूध की जगह अगर आप चाहें पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे पर्सनली दूध का जो फ्लेवर है वो बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इस हलवे को दूध में ही बनाएं।
और देखिए चीनी डालने के बाद जो कलर था वो थोड़ा सा इन्हांस्ड हो जाता है। मिक्स कर दिया है चीनी डालने के बाद। उसमें हमने कार्डमम पाउडर, जो इलायची पाउडर था, वो भी हमने डाल के मिक्स कर दिया है। और फिर हमने इसमें जो चॉप्ड almonds थे वो भी हमने डाल के इसके अंदर मिक्स कर दिया है। आप चाहे तो इसमें काजू भी डाल सकते हैं। पिस्ता मैं नहीं सजेस्ट करूँगी क्योंकि वो little bit I don't know, मुझे इतना पसंद नहीं है। एंड एंजॉय कीजिए besan ka halwa.
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे थम्स अप है तो उसको क्लिक करिएगा और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। सब्सक्रिप्शन लिंक मैंने यहाँ पे डाला है, आप SUBSCRIBE करेंगे तो आपको सारी वीडियोस ऑटोमेटिकली आपके पास आ जाएंगी। और और कुछ नहीं, और मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नई रेसिपी के साथ। बाय।